जय हिंद साथियों, NTPC group D vacancy के रिगार्डिंग एक नोटिस जारी हुआ है, तो हम लोग वो नोटिस देखने वाले इस वीडियो में। उसमें साथ में आपको पता चलेगा कब तक वैकेंसी आएगा, कितने पदों पे आएगा, सब कुछ आपको देखने को मिलेगा क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो चलिए हम लोग चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले ऐसे अपडेट आपको मिलते रहें। यदि आप लोग railway NTPC की तैयारी करते हैं तो आपकी तैयारी होने के बाद में आपको प्रैक्टिस बुक की आवश्यकता पड़ती है। तो ये Kiran publication का न्यू एडिशन आ चुका है 2024 का। इसमें 60 सेट है, सीबीटी 1 का इसमें जो है प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन आया हुआ है वो यहाँ पे उसका कलेक्शन है। और यहाँ पे 2021 में टीसीएस पैटर्न पे जो प्रश्न पूछे गए थे उसका सॉल्व पेपर्स है और ये वॉल्यूम 1 है, आपको बता दें, ठीक है। और इस बुक की एक खासियत और है कि 2021 में जो RRB NTPC सीबीटी 1 में परीक्षाओं का व्याख्या सहित हल प्रश्न पत्र दिया गया है। तो इस बुक को अगर आप ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ऑनलाइन परचेस कर लीजिए और ऑफलाइन भी ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। तो साथियों, जैसा कि ये नोटिस आप लोग देख रहे हैं, इसमें क्या है, क्या लिखा है वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। ये government of India ministry of railway railway board के द्वारा भेजा गया 10/4/2024 का ये अपडेट है, ठीक है। All zonal railway production unit, all chairpersons, all railway requirement boards. इसका जो होता है मेन होता है सब्जेक्ट, यानी क्या उद्देश्य है इस नोटिस का। तो filling up of group C post on zonal railways through RRBs. और यहाँ पे क्या लिखा है इसको हम लोग देखने वाले हैं। Annual calendar of requirement for various group C post approved by board has already been published on railway requirement board website. Accordingly, CENS for uh, recruitment of ALPs and technician have also been published on 19/1/2024 and 8/3/2024 respectively. In this connection, competent authority has nominated nodal RRBs, यानी nodal RRBs बनाए गए हैं for issuing of CEN and for product of computer based test, यानी CBT की बात हो रही है as per the following table. अब यहाँ पे जो है कुछ कैटेगरी के जो जॉब हैं उनके लिए एक नोडल आरआरबी बनाया गया, जैसा कि एनटीपीसी ग्रेजुएट लेवल 4 5 6 के लिए अहमदाबाद, और यहाँ पे एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट लेवल 2 और 3, अंडर ग्रेजुएट लेवल 2 और 3, और उसके बाद में ग्रेजुएट 4 5 6 के लिए जो नोडल आरआरबीज है वो है अहमदाबाद। तो ये नोडल आरआरबीज बनाया जाता है हर बार जब वैकेंसी आता है। और यहाँ पे जो पैरामेडिकल कैटेगरी का जो है इसका पटना बनाया गया है, जबकि लेवल 1 का भोपाल को नोडल नोडल आरआरबी बनाया गया है। और यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ आइसोलेटेड कैटेगरी है जो गुवाहाटी बनाया गया है। अब वो तो रही नोडल आरआरबीज की बात। अब यहाँ पे जो है हम लोग देखने वाले हैं कि वैकेंसी का असेसमेंट भेजा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे कैटेगरी दिया है, इसको पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे कैटेगरी दिया है जैसे एनटीपीसी ग्रेजुएट 4 5 6 लेवल का और एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट 2 एंड 3 का, जूनियर इंजीनियर सीएमएस एंड और यहाँ पे सीएमए और पैरामेडिकल का जो है यहाँ पे दिया गया। इसका असेसमेंट भेजा जाएगा 30/6/2025 को, और यहाँ पे लेवल 1 और मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी का भेजा जाएगा 30/9/2025।
लेकिन इन सभी लेवल का यहाँ पे देखा जाएगा assessment of vacancy in O I R M S और टोटल यहाँ पे including of vacancy in O I R M S after approval, यानी अप्रूवल कब होगा, मई जून 2024 के आसपास, और उसके बाद में यहाँ पे फाइनल ड्राफ्टिंग किया जाएगा जून तक, ठीक है। तो जून तक आप मान के चलिए कि इसका फाइनल जो है डिसीजन आ जाएगा, और ऐसे इसमें भी जुलाई तक ये हो जाएगा, इसका असेसमेंट जो है वैकेंसीज का ओ I R M S हो जाएगा, और यहाँ पे जो है अप्रूव, अप्रूवल भेजा जाएगा अगस्त 2024 को, और यहाँ पे ड्राफ्टिंग हो जाएगा, यहाँ पे, ए, यहाँ पे जो ड्राफ्टिंग हो जाएगा सितंबर 2024 तक का। तो यहाँ पे सब कुछ वही बताया गया जो वैकेंसी आने के पहले बताया जाता है। तो ये तो बहुत अच्छी बात है। ये अगर इंटरनल नोटिफिकेशन है, यानी अगर ये ऑथेंटिक नोटिफिकेशन है तो बहुत खुशखबरी वाली बात है, लेकिन कभी-कभी ऐसे नोटिफिकेशन फेक भी जारी हो जाते हैं, आप लोगों को बता दें, तो उनसे सावधान रहिए। लेकिन इसके बारे में अगर फेक पता चलेगा तो आप लोगों को ज़रूर बताएंगे अपने Telegram ग्रुप पे, उससे आप जाके जुड़ जाइए। लेकिन ये फेक नहीं हो सकता है, 99% ये नोटिफिकेशन ऑथेंटिक है, ठीक है। तो और अगर आपका कुछ क्वेरी है तो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, उसका जवाब हम हमेशा देने की कोशिश करते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.